दोस्तो आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे, कि किस तर से आप अपने YouTube चैनल को verify कर सकते हैं और YouTube चैनल को verify करने के क्या-क्या फायदे है ओ भी हम इस वीडियो में जानेंगे और दोस्तो अगर आप एक बिल्कुल नए यूट्यूबर है तो यार इस वीडियो को पूरा कम्प्लिटली देखे इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे चीजे बताऊंगा जो आपके लिए बहुत जादा इंपोर्टेंट है तो गाइस चली हम बीना देर कि ये वीडियो को ज़्यादा लंबा ना गती हुए वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं तो यार वीडियो में आगे बने से पहले आप सबसे एक छोटा सारी क्वेस्ट है कि यार इस चानल पर पहली बार विजिट की हो तो यार चानल को सबस्काइब करके बेल नोटिविशन बटन पर आल क्लिक कर देना इसी तरह की इंटरेस्टिंग और नॉलेजिबूल वीडियो पाने के लिए तो दोस्तों चली हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं तो आपको सबसे पहले करना क्या है आपको अपने फोन के जो क्रोम राउजर होता है आपको उसी क्रोम राउजर को ओपन कर लेना है बीना कोई space दिए आपको लिखना है studio.youtube.com जब आप बीना space दिए studio.youtube.com लिखकर सर्च करोगे तो आपकी चैनल की dashboard जो है open होकर आ जाएगा तो guys आपके चैनल के dashboard कुछ इस तरह से open होकर आ जाएगा अब आपको करना का है यहाँ पर आप click करके देख लिजिए बिल्कुल scroll down करके नीचे आना है नीचे जब आओगे यहाँ पर आपको एक gear का icon मिलेगा एक settings का icon मिलेगा आपको इसी settings के icon पर click कर लेना है जब आप उस पर click करोगे आपके सामने इस तरह से interface आ जाएगा यहाँ पर आपको channel का option इसी चानल के option पे क्लिक कर लेना है, जब आप channel के option पे क्लिक करोगी, तो आपके सामने कुछ इस तरह से interface बना कर आ जाएगा, यहाँ पर आपको एक option मिलेगा, feature eligibility का आपको इसी feature eligibility के option पे click कर लेना है जब आप इस पे click करोगे यहाँ पर दूसरी number पे आपको एक features मिलेगा intermediate features आपको इसी intermediate features को on करना है यह पहले से ineligible रहता है आपको इसे eligible करना है तो eligible करने के लिए यहाँ पर आपको जो नीचे एक arrow दिख रहा है आपको इसी arrow पे click कर लेना है click करके थोड़ा नीचे scroll down करके आओगे तो यहाँ पर आपको एक option मिलेगा verify phone number तो आपको इसी verify phone number पे click कर लेना है तो जब आप verify phone number पे click करोगे आपके सामने कुछ एक और interface बनकर आजाएगा कुछ इस तरह से यहाँ पर आपको अपने phone number देकर अपने चानल को verify करना है तो चानल को verify करने के लिए आप जो है text message के जरिए अपने account को जो है verify कर सकते हो या तो आप call पे अपने voice message के जरिए जो है उसे लेकर भी आप यहाँ पर अपने चानल को verify कर सकते हो आप दोनों तारा से कर सकते हो फिर यहाँ पर आपको अपना country एंटर करना है फिर नीचे आपको phone number एंटर करना है तो गाइस चलिए हम यहाँ पर अपना phone number एंटर कर देते हैं आप 6-digit का एक OTP आएगा, आपको उस OTP को यहाँ पर enter करना है, तो चलिए यहाँ पर हम OTP को enter कर देते हैं, तो गाइस हमने OTP enter कर लिया, OTP enter करने के बाद यहाँ submit के option पर आपको click कर लेना है, जब आप submit पर click करोगे, तो आपके सामने कुछ इस्ता से interface आजाएगा, लिख कर आएगा, phone number verified, congratulations, your phone number is now verified, यानि आपकी phone number जो है YouTube चैनल से verify हो चुका है, तो गाइस इसी तरह से आप जो है अपने चैनल को verify कर सकते हो, phone number के जरीए, तो गाइस अब आपको बताते हैं, कि चैनल को verify करने के क्या क्या फायदे है, तो गाइस पहला फायदा यह है, कि आप अपने चैनल पर custom thumbnail लगाते हैं, दोस्तो बहुत सारे हम जो अपनी वीडियो में थमने लगाते हैं, जो एक्स्टा तरीके से custom thumbnail, अगर आप अपने चैनल को verify करोगे, तो आप जो है उस चैनल को verify करने की वज़ा से, आप अपने वीडियो पर custom thumbnail लगा पाओगे, और गा comedy या तो कोई ऐसे short film के जो channel होता है, उस पे 15 मिनट से ज़्यादा वीडियो हो जाता है, तो ऐसे में अगर आपका channel verify रहेगा, तो आप 15 मिनट से ज़्यादा verify कर पाओगे, 15 मिनट से ज़्यादा लंबी वीडियो को upload कर पाओगे, तो guys इसी तरह से आप जो है चैनल को verify करने के इतना सारा फाइदा मिलता है, तो guys अगर वीडियो आपको पसंद आया हो, और ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो, तो आप वीडियो को like करके, चैनल को subscribe जरू से कर लेना, इसी तरह की interesting और knowledgeable वीडियो पाने के लिए, दोस्तों चलिए इस वीडियो में बस इतना ही, म मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you